अगर सिफारिश वालों को ही नौकरी देनी होती है तो ये दफ्तर वाले हमें इंटर्व्यू के लिए क्यों बुलाते हैं भारत डिगरी हाथ में लिए यूचुप खड़े रहने से कुछ नहीं होगा इंटर्व्यू यूँ हैंड्स आप का लो तुम है में, Master of Arts from Delhi University मैं कहता हूँ माल निकालो माल का लोग्यू यूचुप विए हाँ हाँ मुझे रुपिया चाहिए, मेरी मा बहुत बीमार है तुम्हे रुपिया मिलेगा, पर पहले मेरी शर्ट तो मानो आउ मेरी जान कुपकाता! आप से कहा गया है कि ये जमीन खाली कर दें और अपने जोपड़ें से रटा लें सरकार जोपड़े हटाने का तो हुकम कई बार दिया सरकार ने मगर यहां से हटा कर कहा ले जाएं ये आज तक नहीं बताया सरकार ने ये सब कुछ हम नहीं जानते ये जमीन सेड़ जी की है और सेड़ जी यहां पर अनाफा श्रम बनाना चाहते हैं पर वार बहुत पर फिर्म आफाने की हम अज़ाएं भगवान, मेरे भारत के दुख दूर करते है उसे नाकरी दिलवाते भगवान सोजाओ माँ, हर भगवान को भी सने दो तु लो रहा है बेटा, आज तो बहुत बड़े दफ्तर में गया था ना, कल एक और बड़े दफ्तर में जाना है मा, तुम निराश हो गई मैंने जनम पत्री एक जोटशी को दिखाई थी राहू केतु अपनी जखे प्याटल है ना वो कहता था एक तो महीने में स्टब ठीक हो जाएगा मा, मेरी जनम पत्री, मेरी कुंडली ये डिगरी है डिगरी और इसकी किसमत में कितने राहू है, कितने केतु ये कोई जोटशी नहीं जानता किस-किस को देखिए, किस-किस को रोईए, आराम बड़ी चीज है, मुढ़के सोईए क्या हुआ? कुछ नहीं भारत, अपने दिन कब बदलेंगे? जब नौकरी मिलेगी नौकरी कब मिलेगी? जब दिन बदलेंगे जाने वो दिन कब आएगा आएगा भारत सच कहती हूँ, चार सार पहले जब तुम्हें एंजिनेरिंग की ये डिगरी मिली थी न तब से यही सपने देख रही हूँ कि तुम्हें कोई अच्छी से नौकरी मिलेगी फिर बसों के लाइनों में नहीं लगना पड़ेगा अपनी भी एक कार होगी आकाश को छूता हुआ एक सुन्दर सा घर होगा रंग भी रंगी कपड़ों से अलमारियां भरी होंगी पढ़िया से बढ़िया गहने पहनूगी और फिर हवाई जहास में बैटकर आकाश में उड़ेंगे ए शेख चिल्ली की चाची क्यों मेरा सच्छा नहीं पसंद यब तुम पसंद हो तो तुम्हारी हर पसंद पसंद है हाई ने मैं मर जाओ वाँ कहाँ चली तुम भी आओ ना परसात में भीग जाए मेरे कपड़े के लिए हो जाएंगे तो क्या हुआ शीतल आदे घंटे बाद एक इंट्रीव के लिए पहुचना है कौन जाने बरसों बाद इस दिगरी की किसमत खुल जाए और मुझे नौकरी मिल जाए ये हाँ आरे हाई हाई ये मजबूरी ये मौसम और ये दूरी आरे हाई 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 मजबूरी ये मौसम और ये दूरी मुझे पल-पल है चड़ पाए तिरी धाक किया दिना पिरीवे मेरो लाखों कासा वन जाए हाई हाई ये मजबूरी ये मौसम और ये दूरी कितने सावन भी थे चितने सावन भी थे बैठी गुआस लगाए जिस सावन में मिले सजनवा वो सावन कब आए कब आए मधुर मिलन का ये सावन हाथों से निकला जाए तिरी धो टक्या दिना पिरीवे मेरो लाखों कासा वन जाए हाई हाई ये मजबूरी ये मौसम और ये भूरी प्रेम का ऐसा बंधन है जो बंध के फिर न तूटे अर ना करता है क्या भारासा आज मिले गल छूटे गल छूटे अमबर पे है रतो सयम पर फिर भी तू घब राए मुझे पल पल है तड़ पाए तेरी दोटके आजी नातरी मेरा राहा कासा बन जाए हाई हाई मजगूरी ये मौसम और ये गूरी मुझे आज मेरा और चंपा काफीज भरने का आक्सी ना भरेगे तो हम लोगों का नाम कटेगा नाक तो नहीं कटेगी विजे भाईया तुम्हारे कॉलेज में स्क्राइख है इसने तुम्हें कोई चंता नहीं मुझे क्यों चंता होगी 111 जबकि हमारी पढ़ाई की चंता हमारा पढ़ा लिखा बिकार भाई करता है करता रहे नहीं करता था मैं कोशिश करते करते ठक चुका हूँ अब मुझे और बंदोबस नहीं हो सकता तो हम क्या करें पढ़ाई छोड़ दो 114 बढ़ाई छोड़ दो जब तू फीस के लिए पैसे मांगा करता था तो मैंने कभी कहा था कि कहां से लाओ रुपया अब मैं बिमार हूँ दिल का रोगी हूँ ना जाने किस घड़ी मेरी आखे बंद हो जाए अगर मैं इनके लिए कुछ नहीं कर सकता तो तूने भी जव यह लगी हुई है यह मेरा कर्ज है तुम पर और यह कर्ज तुमको चुकाना है इन तीनों को डिग्रिया दिलवा कर डिग्री इस डिग्री के टुकड़े करके आप इन तीनों में पांट दीचे एक सो पंदरा सुन लिया तुम लोगों ने क्या कहता है तुम्हरा बड़ा तुम चुप रहा हूँ एक सो सोला यह सेर और तुम सवा सेर एक सो सत्रा तुम कली जाकर चंपा के होने वाले ससूर से कह दो कि उनके हुक्म के मताबिक हम चंपा को भी तक नहीं पढ़ा सकेंगे तुम पांच मिनिट लेट हो गए सहब शीतल अभी गई आज मैं तुम से मि Er kinda my company , मुझ्से मिलने आयो मुझ्से मिलने आयो ? पहली और आकरी बार ऐक दूरूरी काम से कामसे ? क्या काम है ? किसी से कोगे तु नहीं ? नहीं शीतल से भी नहीं ? हरगिस नहीं भाया, मुझे कुछ रुपया चाहिए ओ, रुपया चाहिए? आज और भी अभी तो नहीं है भारत, लेकिन एक काम करूँ तुम अपने घर जाओ, मैं भी आता हूँ जाओ, लेकिन कितने रुपय चाहिए? भाया कम से कम तीन सो रुपया ओ, तीन सो रुपया हाँ मिल जाए भारत भारत, ये लो तीन सो रुपया थेंक यू वकवास बन सीतल को तो नहीं बताया न? नहीं, तुम भी अपनी भावी को नहीं बताना क्यों? हमने आपसे ये थोड़ी पूझा कि शीतल को क्यों नहीं बताना? समझ गया थेंक यू बकवास बन है जब बन अच्छा हुआ मेरा कॉलेज बन है वरना तीन सो की जगहे पांच सो का बंदोबस करना पाए अरे भारत ये क्या कॉलेज है वेजय का जो आए दिन बंद रहता है आजकल लड़कों को स्कूल कॉलेज की कोई हमारे जमाने में स्कूल कॉलेज को मंदिर माना जाता था तब पढ़ने माला ये जानता था कि इधर पढ़ाई खतम और उधर नौकरी पकी लेकन आजका स्टूडेंट अंधेरे में है वो नहीं जानता कि बड़ी से बड़ी डिगरी पाने के बाद कि उसे नौफ़ी मिलेगी जन्ही कितनी कड़वी और सची बात कही है भाईया मैं आजकल तो इस बात को कोई समझता ही नहीं फुल्टा उंगली उठाके सब यही कहते हैं कि स्टूडन्स का दिमाग खराब हो गया है डिसिप्लिन नहीं है पिछले साल की बात यादे पिता जी जब मेरे एक दोस्त ने बरसों की तपस्या के बाद अपना इम्तिहान पास किया और जब वो टिगरी लेने के लिए सच धच कर काउन पहन कर हॉल में गया तो टिगरी मिलते ही उसे भार के भेग दिया कितना चल चुका होगा वो तो उसका क्या गया नुक्सान उसके माबाप या भाईयों का हुआ होगा जिन्होंने अपना पेट काट काट कर उसकी फीज भरी होगा माबाप ने तो उसकी पढ़ाई में बीस पच्चिस हजार रुपए लगा दिया होगे लेकिन उसके तो बीस पच्चिस साल चले गया और जवानी के 20-25 साल की कीमत 20-25 रुपे नहीं हो इसे क्या हो गया यह सिर्फ इसकी आवाज नहीं पिता जी अन्धकार में भटकता हुए हर नौजवान की आवाज है यह मैं मर गई लुट गई क्या हुआ और गवर चोरी हो गए कुम ओ गए खौयब हो गए क्या बक्तियो आवरत का जेवर उसकी इज़त होती है अगर वही लुट गई तो मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता अजी इज़त गई चपड़ वाले खुमे में मेरे गवर चोरी हो गई अगर वह मर गया तो तू विद्वा हो जाएगी हो जाने विद्वा ओकि ठाहु जाएगी तु क्या जेवर आपके की पास है मुशी जी तु अरे मुरख मेरे पास नहीं, मैंने बक्से सी निकालकर बैंक में रख दिया है, यू बैंक में रख दिया है, तु नहीं समझती, टुस्वत का दर्वाजा तो खोले से खोलता है विजय, ये लो पांच हजार, कसम पुरानी द कोशिश करो कि सारे कॉलेजिस बंद हो जाए, वाइस चांसलर का घेराव करवादो, यूनिवस्टी की बिल्डिंग को आग लगवादो, तो कसम पुरानी दिल्ली की मज़ा आ जाएगा, खलीफा आज का स्टूडन को 21 से चलने वाला खिलोना नहीं, आज के स्टूडन को कि किसी भी नाजाष काम पर करना नमंकिन है, कोशिश करना इंसान का फर्ज है, मैं न जानता फर्ज क्या है, मुझे तो paghin. इसलिए कि तुमारे घर में भूग थे और पूरानी दिल्ली की मेरे घर में भी भूग है यो रुपिया दिया किसनने आपको, उसके घर में भी जुक है, मैं नहीं जानता टेकेट, मैं बॉइ इस्यू बैस्टों फॉक यह आप रुजय यह इंडिया गेट है बर्सों से तो देख रहे हैं आप आप आज कुछ बदला बदला सा दिख रहा है पहले यहां कुछ भी नहीं था और अब यह बंदूक और टोपी भाईया अब इसे अन्नोन सोलजर कहते है कुम नाम सिपाही मैं समझा नहीं भाईया यह जो तुन लोगों की याद में जलती है जो देश की रक्षा करते करते शहीद हो गये और तुम रुपय के लिए शहीद हो गये भाईया मैं उस देश के बारे में कैसे सोचूँ जो आप मेरे भाई को रॉकरी तक नहीं दे सकता जेब से रुपया निकालो मैं कहता हूँ निकालो रुपया भाईया इन रुपाँ से हमारी बहुत सी जरूरत है पूरी हो सकती है पॉलिज बंद करवाके वाईस चांसलर का घहराओ करके उनिवस्टी की बिल्दिंग को आप लेगा कर थिकार है तुम जैसे भाईब विजे भूप से मर जाओ कोई गम नहीं लेकन जीओ इस देश का अच्छा शहरी बनकर जीओ उस दिन के बाद विजे घर छोड़ कर चला गया एक खत छोड़ गया मेरे नाम लिखा था भाईया अगर जिंदगी में आपको शकल दिखाने के लाइक बना तो लौट आओंगा नहीं तो समझ लीजिएगा कि आपका भटका हुआ भाई अंधकार में खो गया मही ने भीट गए ना वो आया और ना ही उसकी ख़बर पिताजी की हालत भी करने लगी और मा मा रो रो कर ठक गई दिन रात भागवान से उसकी वापसी की प्राटना करती रहती और मैं मैं किसी को कुछ नहीं बता सकता था कि विजय घर से क्यूं चला गया हर साल यही सोचता हूँ के नौकरी मिलेगी तो तुम्हें तुम्हारे अगले जनम दिन पर अगर हीरे की अंगोठी ना दे सका तो कम से कम सोने की जरूर दूँगा अगर अपनी किस्मत ही कुछ ऐसी है, यह ना उखरी नहीं मिली, अगर बहुत कुछ मिल गया, तो टेलिविजिन पे गाने का प्रोग्राम मिल गया, या कोई छोटी मोटी टुईशन मिल गयी, खाजाने दो, हाथ लाओ, जनम दिन का तोफा ये स्टेनलेस टील की अंगूठी पसंद है, तोफा पसंद नहीं, जब तुम पसंद हो, तो तुम्हारी हर पसंद पसंद है, आए मरजा मा, शेहितल, आंतियो, भगवान की तस्वीर वाली अंगूठी क्यों लाया हूँ, क्यों, हमारे इस रिष्टे का किसी को तो साक्षी होना चाहिए, और फिर भगवान से वढ़के साक्षी और कौन होगा, हाँ? आओ, गोपालाओ, जब भी मै拉 टेलिवीजन पे गाने का प्रोग्राम होता है, साला तुव आदमकता है, तुम्हारे प्रोगरमें चार्सकंदर खन्ना से तुम्हारे प्रोग्रम के बारे में पता लगा लेता हूँ और फिर आदमकता हूँ और फिर यार गाना गा के जो तुम पैसे कमाते हो उसमें सीजार पांच-दस रुपए मुझे भी मिल जाते हैं और अपनी कड़की दो दिन के लिए दूर रहती है ओए कड़के हाँ भाई पहले लड़का था अब कड़का इस जिन्दगी में ना नोकरी मिली ना चोकरी मुझे मिल गई क्या चोकरी नहीं नोकरी भारत कैसी मैं मोहन कंपनी के मालिक मिस्टर मोहन की परसिनल सेकरटरी कंखा पूरे साथे साथ सु रुपए हम देख आपनी संगूठी का कमाल है भारत हाँ सच मुझे संगूठी ने कमाल कर दिया हमारी सारी जंदगी बदल दी शीतल नोकरी मुबारक चलो अब प्रोगां का वक्त हो गया रेड़ी रेड़ी भारत आज ऐसा गीज गाएंगे कि दुनिया याद रखेगी बोला नहीं ताट मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगी मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगी मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगी इन रसमों को इन खसमों को इन रिश्टे नातों को मैं न भूलूँगा मैं न भूलूँगी मैं न भूलूँगा इन रसमा को, इन खसमा को, इन रिष्टे नात बाको मेला भूलूँगा, बीन भूलूँगी मेला भूलूँगा, बीन भूलूँगी बीन भूलूँगी चलो जग को भूले, ओ चलो जग को भूले खयालों में जूले बहारों मिल्डों ने, सितारों को छूले मात तेरी में मान सवारू, तू दुलहन बन जा मांग से जो दिल हन का रिष्टा में न भूलूँगी मैं न भूलूँगा, में न भूलूँगी में न भूलूँगा, में न भूलूँगी में भूलूँगी में भूलूँगी जूलूँग dव चारमा समय की धारा में मर नहें जानी है जो भड़ी जी लेंगे जो भड़ी जी लेंगे वही रहे जानी है मैं बन जाओं तास आखरी तो दिवन बन जाओं जीवन से सासों का रिष्टा मैं ना भूलूंगे मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगे मैं ना भूलूंगा मैं ना भूलूंगे हुआ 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 है बरसता सावन हो महकता मैन हो कभी दिल दूला हो कभी दिल दूल हनवा गगन बन कर घूमे चल दूरा हे मोडे कभी दूब जाना है नजर नहीं आना है कहीं पर बस जाएंगे ये दिन कट जाएंगे अरे क्या बात चली नदेखा रात ढली ये बाते चलती रहे ये राते घंती रहे मैं मन को मंदिर कर दालू ठूपू जन बन जा मंदिर से फूजा खा रिष्टा मैं ना भूलूगी मैं ना भूलूगा मैं ना भूलूगी इन रसमों को इन कसमों को इन रिष्टे ना को मैं ना भूलूगा मैं ना भूलूगी मैं ना भूलूगा मैं ना भूलूगी मोहन सहाब, पिछले साल आपने 20 लाग टेक्स भरा और फिर एडवांस टेक्स भरने के लिए रुपया सूथ पर लिया और इस साल 22 लाग टेक्स भरने के बाद एडवांस टेक्स भरने के लिए रुपया फिर सूथ पर लेना होगा ये इस देश का कानून है और इसका पालन हमें करना मगर इस हिसाब का कानून गलत है सर अगर कानून गलत है तो वक्त उसे अपने आप बदल देगा मोहन सहाब, आज अगर आप एक सो रुपे कमाते हैं, तो मुश्किल से आपके हिस्से में तीन या चार रुपे आते हैं, बाकी सब तो टैक्स में चला जाता है लेकिन टैक्स में भरा हुआ रुपेया कहीं किसी काम तो आता होगा, क्यों? क्पई हैं, गुस्ताखी माफशर्ग, आज अगर आप कमाते हैं तो टैक्स भी भरते हैं, भगवान न करें, अगर आप कमा न सकें, तो क्या ये सरकार आपको खने को देगी? किसी भले आत्मी ने कहा है, यह मत सोचो के देश तुम्हे क्या देता है, सोचो यह के तुम देश को क्या दे सकते हो, और जब तक हम सब यह नहीं सोचते हमारा कुछ नहीं हो सकता, आप जा सकते हैं मिस्षीतल, यह सार, पांच बच चुके हैं, आप खार जा सकते हैं थैंक्यू सार, मिस्षीतल, यह सार, दस बारा दिन उसे देख रहा हूँ कि तुम्हारे पास सिर्फ दो जोडे कपड़े सार, में कंपनी का स्टाफ क्या खाता है, क्या बेहनता है, इससे कंपनी पर हसर परता है इसलिए मैं चाहूँगा कंपनी अकाउंट पर तुम कुछ नहीं कपड़े खरीद दो सार, में खुद अपने मिर्शीता, छोड़ी छोड़ी बातों पर पहस करना मनासिप नहीं गुद नाइट भावी, तेख हुई रंग दिरंगे कपड़े सारी तनख्वा इंधी कप्रों में बरबाद कर दी भावी, ये कपड़े कंपनी से ने ले हैं क्या? हाँ, ये सब मोहन सहाब का तोफा है अरे बाव, ये मोहन बावो तो कोई बाव बाव पर हत्मताई लगते भावी, वो कितनी अच्छी है, इसका अंदाज़त कोई और नहीं लगा सकता शीतल ये साब सरानक ये सारी के साथ ये लाल फूल अच्छा लगए थैंक यू, थैंक यू साब भारत मेरे बालों में फूल देखते हो हाँ कैसे लगते हैं फूल तो डाली पे जैदा अच्छे लगते हैं भारत तुम्में बहुत रूखा पैनाता जा रहा है कभी कभी सूचती हूँ काश तुम मोहन बभू होते तो क्या हो जाता है तुम्हेरे सारे सबने फूरे हो जाते हैं जिन्दगी बस उनकी लैनों में लगकर पीछे न रह जाते अगर तुम्मुहन बाभू होते हैं तो जिन्दगी बड़ी बड़ी कारों में वक से तेज भागते हैं ये, तो इनसान तेज भागते है ना, उन्हें ठोकर लगती है, फिर वो गिर जाते है, फिर वोई बार, आयर जाने तो बताओ, कल कौन सा दिन है, कल, मंगल बार, सिर्फ मंगल, और क्या, बूल गई, कल मेरा, जनम दिन है, हाँ, और ये भी याद है, कि आज से चार साल पहले ह हमारी पहली मुलाकात, टीवी स्टेशन के पास वाली सेंटिन में हुई थी, और ये भी याद है, कि हम हर साल, उसी वक्त पे, उसी जगे पे, उसी देट को मिलते हैं, और कल पांच बजे फिर मिलेंगी, कल पांच बजे तक तो तुम्हें महान साब के साथ रहना है, मैं कल चार बजे चुटी ले लूँगी, पूरे चार बजे Sir, Sir, चार बज गया और मैं जानता हूँ, चार बज गया है, चाय का वक्त हो गया है, और चाय मंगवाएं या ना मंगवाएं यही कहना चाहते हूँ लेकिन Sir मुझे आज काम इतना बिसी था यह कहना भूली गया के लाल साडी के साथ आज यह लाल फूल ज्यादा ही अच्छा लग रहा है, यह लग प्रड़ी Thank you, Sir अज़ देखो आज पांच बजे अमेरिकन कंपनी के डिरेक्टर साथ मीटिंग है अगर यह मीटिंग सक्सेस्फफल हूई तो दो चाहदे में हमें निव यॉक जाना हो लेकिन Sir मुझे ठीके चाइवा पी लेंगे यह टेख इस पांच बजे बहुत देर हो गई यार बहुत देर हो गई पांच बैसे बैटे हो रट बजने को आई शीतल भी तो किनी आई शीतल नौकरी वाली और यह बिलकुल बेका और फिर प्राइवर्ट सेक्टरी को तो माली का साया बनका रहना पड़ता है भारत शीतल आती रहेगी तो मेरे साथ चलो कहीं किसमत हमारी राह देख रही है मैं जब भी आपको टीवी पर देखती हूं आपका गाना सुनती हूं बस पागल से हो जाती हूं फिर गोपाल से पता चला कि इतने बड़े कलाकार को एक नौकरी के जरुवत है मैंने कहा करोड़पती सेट नेकिराम मेरी मुठ्छे में है एक इशारी की जरुवत है कि बस नौकरी पकी क्या लेंगे आप? जी सोड़े के साथ या पानी के साथ? जी, थैंक्स मेरा दोस इन बातों में बिलकुल पंडित है पंडित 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 जी पहले मेरा जीवन भी एक जोगन की तरह था बच्पन में मा गंगा जल बिलाया करती थी लेकिन अब अब जिन्दगी को जरुरतों ने इस कदर निचोट लिया है कि सुभा शुरू होती है तो शराब से और राट ठलती है तो शराब से पहर जाने दो पंडित जी, आपकी नौकरी तो बिलकुल पकी है सेट शी काम क्या करते हैं दिखावे के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन अस्प्रियत में सब गोडमार है सेट नेकी राम सेट नेकी राम तो मुरली वाले का पुजारी है उसके सुदर्शन चक्र से अपना चक्र चली जाता मलीका नेकी राम यही वो आदमी हैं जिनके काम के बारे में तुमने कहा था आदमी भरोसे वाले हैं मेरे पेत आजबाशा तुम्हें मुझे भरोसा नहीं है बिलकुल भरोसे के हैं तो फिर इनकी नौकरी पकी न सेट नेकी राम नौकरी नहीं देता हिस्सा देता है चाराने, क्योंकि मेरे काम में थोड़ा जोक्रम है, थोड़ा खत्रा है, आज इन कोरे कागजात पा दस्तर कर दो, और कल से काम शिरूँ पंडी जी, तुम साइन नहीं करोगे? शायद, मैं ऐसा वैसा काम ना कर सकूँ सेट, नेकी राम ना ऐसा वैसा काम खुद करता है, ना किससे करवाता है वो तो मलका नेकी राम ने तुम्हारे बारे में कहा, तो हमने कहा कि ठीक है खेर जी गोली मारो कोरे काफजों को अगर मलकाय नेकी राम कभी हमारी बगल में आकर मचले तुस कोनें बैठ कर कोई गीत छेड़ देना मैं बाजारी गीत नहीं जो हर कोठे पे गाया जाओ ओ नो, वो तो चला गया तेंदाई बस नहीं आई आजाएगी आजाएगी तो मुझे चागाते है शीतल मैंने तो के भी खाब में भी नहीं सोचा था कि इतनी जरूरी बात का इतनी जल्दी फैसला हो जाएगा यह तो जट मंगनी पग्वयावाली बात हो गई शीतल चलो घर जाकर यह खुशकरवरी मागो सुनाए लगता है बस आई मुझे लगता है बस गई ओहो कल नानी की सोबर माफी माँचुकी मगर एक तुम हो की कुछ बोलती ही नहीं अच्छा बाबा मत बोलो मैं ही बोलती हूँ इसली कि मैं बहुत खुश हूँ बहुत खुश हूँ कूछो क्यों कोई चट मंगनी पट्प्या वाली बात हो गई बिल्कुल कल बात बनी आज अमेरिका जाने का पक्ता हो गया थेना खुश खबरी शीतल तुम्हें रहने के लिए एक बड़ा सा घर चाहिए ना आसमान को छूता हुआ शीतल एक कंपनी बहुत बड़ी बिल्डिंग बना रही है मुझे वहाँ नौकरी मिल गई है नौकरी? हाँ नौकरी जब वह बिल्डिंग बन जाए ना तो वह उन साब से कहना उसे खरीद दे है तो तुमने कल नाने के लिए माफ नहीं किया जितना बड़ा दफतर उतने बड़े काम मुझे याद आगया मुझे भी बड़े काम करने है पासपोर्ट ओफिस जाना है पासपोर्ट? हाँ इधर पासपोर्ट बना? उधर हवाई जहाँ जूड़ा शीतल मोहन बाबू के साथ हमारिका चली गई अब मुझे लगने लगा ऐसे थीरे थीरे वो मेरी जिन्दगी से दूर होती जानी है ए तुलसी, तुम्हें देखाई नहीं देता? अरे बाबू, सुना है अंधो के आश्रों में भी काम करके खाना पड़ता है नहीं तो कसम से मैं कह देती कि मैं अंधी हूँ, मुझे कुछ नहीं दिखा देता, सुर्दास नहीं इन कपड़ों का क्या होगा जिन्हें गंदा कर दिया है उतर दो, सो दूँगी सोच समझ के बात क्या करो अरे बाबू, आगर सोचने लगोंगी तो काम कौन करेगा और काम नहीं करोंगी तो मुफ्त में मस्तुरी कौन देगा बहुत बोजती हूँ मैं कहां बोलती हूँ बाबू और अगर भूले भटके बोल भी लेती हूँ तो यही समझ कर कि तूलसी बोल ले, बोल ले अभी वाक्त है नाजाने बोलने पर भी कब रेशन लग चाए बबबबू, रेशन की बाद से मुची याद आया मुची भी रेशन लाना है, मैं जाओ मैं गी होरेस अपाजी स्रीयकाल स्रीयकाल अबनाम सिंग, जब जब ये बूड़ा आता है तो तूलसी उसे देखकर कुछ डर्स ही जाती है और फिर कोई ना कोई बहाना लगाकर उसके पीछे चली जाती है ऐसा क्यों? राजी, एक आदमी की सौ-सो कहानिया तो सौ-सो अप्साने किस-किस की सोचोगे तो किस-किस की सौगे मुरीन जी, आप जरा सिमट की बोरियों की गिंती करवा लिजेगा ए तुलसी, तुम्हे दिखाई नहीं देता बाबु दिखता तो है, मगर क्या करूँ मेरी मित्ती जब गिरती है, तो आप क्यों पर ही गिरती है इसके पहले जो बाबु था ना उसके उपर कभी नहीं गिरी तुलसी, तुझे कुछ राशन वाशन लाना होगा हाँ अरे वा, क्या बाबु हो मैंने मांगी नहीं तुमने छुट्टी दे दी बस बाबु मैं गे यार आई, ले पकड अले मुन्ना, क्या हुआ मेरे बेटे को, बस बस बाबा, आज तुशे बुखा नहीं चड़ा फिर को रो रहा है कुछ समझ में नहीं आता बेटी बच बच, नहीं लोते, नहीं लोते कुल्सी? हाँ बाब कौन है? किसका, मेरा? नहीं, उस बच्चे का मैं जानती थी बाबु, कल तुम मेरा पीछा कर रहे थे मेरी बात का जवाब नहीं दिया किस बात का? बाब कौन है? यह पूछने की हिम्मत तो मेरे बाब ने भी नहीं की बाब इसलिए नहीं पूछता कि वह बाब है तुमने ठीक कहां बाबु कौन बाब अपनी बेडी सुस के बाब का हिसाब पुछता है पर बाबु, तुमी पहले आदमी हो जिसने पूछने का करश्ट तो क्या है? तो बताओ बाबु, तुलसी दास की रामायन में राम भी है, सिता भी है पर इस तुलसी की रामायन में ना राम है ना सिता है स्रिफ रावन ही रावन है इसलिए तो कहते हो, जा करोगे सुनकर बस इतना है जान लो, मेरे बेटे के बाप है रोटी, कपड़ा और मकारा मैं, मैं समझा नहीं, बाबू, वो जो बाबा आता है न, वो मेरा बाग है, फाक्टरी में काम करता था, एक दिन मशिन में फसकर, तांग ही कट गी, फाक्टरी वालों ने बहुत खर्चा किया इलाज पर, उनियन वालों ने चीजान से मदद की, और जिस महलों में हम लोग रह आई, तर कब तक, कितने दिन, एक दिनों महला छूटके, हम लोग इस पस्ती में आगे, जो कुछ थोड़ा बहुत पास था, वो भी खतम हो गया, अब मारी हालत पर तरस खाकर, दुकानदान ने उधार देना शुरू कर दिया, और बाबू, जिस कागस पर अपना हिसाब थ दुकानदान ने उधार देना बंद कर दिया, पास दिन से पेट में आनाज का एक दाना थक भी नहीं गया, बाबा को बुखार था, मैं हिम्मत हार गई, जब भीक मांगने के लिए इस दुकानदार के पास पहुंची, लाला मुझ पर तरस खाओ, पास दिन से आनाज का एक तोड़ देगा, लाला, लाला मैं तुमारी पाउ परती हूँ, मुझे दो मुठ्याराज देदो, मैं चितना जली हो से के तुमारा हिसाब चुका दूँगी, मेरे जौपने के किराय का क्या सोचा, ये किसी का क्या सोचे की, जिसे अपने ही तन का होश नहीं, देखो, देख जा गोदाम के अंदर, भदले फेलिये ना इस से, जा आपने दरवाचे क्यों बन कर दिया? अरी, जनता को हम बोल चुके हैं कि राशन की दुकान में राशन का माल नहीं, अगर जनता को ये पता लग जाए कि गोदाम में माल भरा पड़ा है, तो जनता मेरी खाल उधेर देगी, उलसी, आचा तु यहां से भर ले, और वो सामने मेरी कपड़े की दुकान है, अपनी पसंद का कपड़ा लेती जाना है, तुम शुप रहा हो जी, जा तुझे, जा, भर लो जोली जितना आटा चाहिए पहले पैसा, फिर आटा लाला, लाला मेरे पास कुछ नहीं है, अरे तु तो तकसाल है, तकसाल करो मत, शेट दयाराम तुमको इस जोदाम का मालिक बना दे और मैं जुपड़ा तेरे बाप के नाम लिदूँगा और मैं तुझे इतना कपड़ा दे दूँगा, कपड़ा कपड़ा हो जाएगी मुझे कुछ नहीं छगए, लाला मुझे जाने दो, लाला, मुझे जाने दो, मुझे कुछ नहीं चगए तीन महीने का तिराया नेना और बस मेरी आवाज अनाज से दब की, पुरानी चोली उतर गई, ये दाग तरतामन पर नहा जोरा सच गया, क्यों बाबू, है नानो खिरम है, ना जिस्मिराम, ना सिता, सिर्फ रावन नी रावन है, तुलसी जी, राम राम, जै सिता राम, ए जगू, इजद के चकर में तो इजद लुट गई थी अपनी, लेकिन आज मैं चिला सकती हूँ, उस दिन तुम लोगों ने नोचा था मुझे, आज मैं तुम्हारा मून नोच सकती हूँ, समझे गो गपे, तुलसी, तु आज बचके नहीं जा सकती, अरे जा जाए, ले आ इसे, छोड़ दो इसे, आप की तारी, इस वक्त अपना बाद समझ, और बाबू, उन तिन रावने में से एक रावन ये है, माकान वाला, मैं कहता हूँ, छोड़ दो इसे, मैं कहता हूँ, चले जाओ यहां से, अगर ना गया तो, तो, जाओ, बाओ, तो! खुश कर अई! अभवा, खुल दते! हचे, हचे! छोर दिए, जगू, जगू नहीं… जगू नहीं मैं के तू नहीं, जगू! हÄईएएe! चोभ बोलेज चलने हो! अगर तुम ना आते तो नहाचाने बाबु का क्या होता और अगर बाबु ना होता ते लोग मुझे नानक नाम चरदी कला तेरे पाने सरवद्दा पला अगर उस दे तुम झायसे कोई आ गया हो तो इस तुल से की रामन तो घृड़ा तने राम होता है तुल से अगर थी यौज और यहरा रामन में डिन यह रदाग तक है क्कसवर गृुधी hmm और तो तुरी रहमन में अनमान जुरूर रहा है अगर किसी भी रावण कर साया तेरे पपड़ा न हम उसकी गर्दन को वड़ देगा, काट देगा, उसकी लंगाय को जरा देगा कुसम वा गुरूदी येलो आटा येलो पैसे अजे रहने तू तुसी रानी फुर्सक में आजाना क्या? आइस्ता बोलो क्या हो? एक बार फिर आजाना मुह मांगे दान दूँगा दोगे? हाँ राम कसम अरे एक बार तू मांगे तुदेख तोला बरस की लड़की को औरत बनाने वाले क्या तू मुझे फिर से लड़की बना सकते हो? अरे तुलसी रानी भगवान भी कली से फूल बनाता है फूल से कली तो वो भी नहीं बना सकता अरे भगवान तो इनसान के साथ साथ तुम जैसे शैतान भी बनाता है यह लो आटे के पैसे और पहले की दो बाकी रहेगे दस बस अरे वो मुझे वाले कपड़ा गर्ज गर्ज फाते हैं और जबान मील भर निकल रखी है सुना है तुने अपनी बेटी को शादी शुदा नहीं अपनी कुमारी बेटी को चौथी बार मा बनने से बचा लिया क्या बखती हो अरे लाला तुमारी गंदी मैली और लूटी हुई इजद के थांजी जोभी गड़ पर धूलते हैं न मैंने भी अपने बेटे को वही पर जनम दिया था इसी डॉक्तरन के पास अरब लाला, वह अपनी बेटी को मा नहीं बनने देना दूसरों की बेटीयों को मा बनाते जाओ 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 फिल्सी जल्दी-जल्द, आच चलाओ कियलो यह क्या जिसमें तुम्हरे बेटे के लिए खिलाओने जिलो डी बाबू, मैंने तो सोचा था, तुम रात भर मेरी गंधी जिन्दगी के बारे में सोचोगे और सुबा मुझसे बात भी करना पसद नहीं करोगे लेकिन, लेकिन तुमने तो कमाल कर दिया तुलसी अगर तुमने ऐसा सोचा तो बाबू, मैंने बहुत उको देखा, बहुत उको जाना जिसके जिन्दगी पर कलंग लग जाना, उससे दुनिया दूर भगती है और मैं, बाबू, मेरी सिंदगी सिफ कलंग की नहीं, ग्रहन है, ग्रहन तुलसी, मेरी मज़दूर साथी लोग कहते हैं, जब ग्रहन लगे न, तो जिस चीज में दो पत्थे तुलसी के डाल दो, उससे ग्रहन नहीं लगता तुलसी, तुलसी तो औरों को ग्रहन से बचाती है, तो तुलसी को ग्रहन कैसे लगती लगा बाबू, मेरी कारिफ मत करू, मैं रूपढूँगी अरे, रूए तेरे दूश्मन बाबा, हाँ बेटी, वो अपना बाबू है न, बहुत ही अच्छा है हाँ बेटी, वो बाबू बहुत अच्छा है, तेरी बड़ी तारीफ करता है, तुझे चुट्टी भी देता है मुनने के लिए खिलोने भी लाया, मगर बेटी, तु इस लायक नहीं है, जो किसी के बारे में ज्यादा सोचने लगी न जाने उसके हमदर्भी में क्या बाब चुपा है तु ठीक कहती है बेटी, लेकिन बाबू आस्मान वाले लोग हैं, हमारा तो धर्ती पर भी ठीकाना नहीं इसलिए कहता हूँ बेटी, तु बाबू के बारे में सोचना बिलकुल बन करते है मैं कौन सा जान बुच का सोचती हूँ यह सोच जान बुचकर मुझे सोच में टाल देती है पर तुम भी ठीक कहते हो, बाबू के बारे में नहीं सोचनागी, नहीं सोचनागी, बिलकुल नहीं सोचनागी बाबा, बाबू ने एक खिलो ने कितनी पैसे लिया हूँ फिर बाबू की बाद नहीं करूंगी नहीं करूंगी पर चरते हो बाबा बाबो कह रहा था उसने कहा तू कौन है मैंने कहा उल्फत तेरी उसने कहा तकता है क्या मैंने कहा सूरत तेरी उसने कहा चाहता है क्या मैंने कहा तेरी मैंने कहा समझा नहीं उसने कहा तिसमत तेरी एक हमें आख की लराई मार गई दूसरी यार की जुदाई मार गई तीसरी हमेशा की तनहाई मार गई जो थी एक खुदा थी खुदाई मार गई बाकी कुछी बच्चा तो महगाई मार गई महगाई मार गई आकी कुछी बच्चा तो महगाई मार गई एक हमें आख की लराई मार गई दूसरी यार की जुदाई मार गई किसरी हमेशा की कनहाई मार गई जो थी एक खुदाई धी मार गई बाके कुछ बच्चा था महगाई मार गई अल गई तबीयत ठीक थी और दिल तबीयत ठीक थी और दिल भी बेकरार ना चाए तबीयत ठीक थी और दिल भी बेकरार ना चाए ये तब की बात है जब किसी से प्यार ना था जब से प्यत सपनों में सबाई मार गई मन के मीख दर्ध के जहराई मार गई नेन से नेन की सबाई मार गई सोच सोच में जो सोच आई मार गई बाके कुछ बचा था महिंगाई मार गई में मार गई कैसे वाक में हाई हाई कैसे वाक में आके दिल को दिल की लगी दिमारी कैसे वाक में मैं आई के बार में हो गए महवी यार किया क्या स्वास में दिल की लगी दिल को जब लडाई मार गए दिल लजी जो प्यार की दुहाई मार गए दिल की बात दुनिया को बताई मार गई और दिल की बात दिल में जो छुपाई मार गई बाकी कुछ बचातो मिंहाई मार गई पहले मुठी विच पैसे लेकर पहले मुठी में पैसे लेकर थेला भर शक्कर लाते थे अब थेले में पैसे जाते रहे मुठी में शक्कर आती रहे आए मेंगाई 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 दुहाई है दुहाई है तुह कहां से आई तुझे क्यों मौत नाई शक्कर ने ये आटे की मिलाई मार गई कोडर वाले दुद्द मलाई मार गई राशन वाली लैन की लंबाई मार गई जन का जोती की चिलाई मार गई बाकी कुछ बच आं महिनाई मार गई धुर बावी कुछ बचा तो महिनाई मार गई गरीब को तो बच्चे की पढ़ाई मार गई बेटी की शादी और सदाई मार गई किसी को तो रोटी की कमाई मार गई कपड़े की किसी को सिलाई मार गई किसी को मकान की पनवाई मार गई जीवन बेबस्तिन निशान दोटी कपड़ा और मकान तूंड तूंड के घर इंसान तूंड तूंड के घर इंसान खोबे खागे अपनी जा जो सची सची बोला तो सचाई मार गई सचाई मार गई सचाई मार गई और बाकी कुछे बचा तो महंगाई मार गई और बाकी कुछे बचा तो महंगाई मार गई करें पिस अंतरु आज से काम बंद किया जाता है सेट जी कहते हैं सरकार ने जायदाज पे सीली लगाने का सोच लिया है इसलिए फिल हाल बिलिडिन का काम बंद किया जाता है आप सब लोग कल लाकर अपना-पना जाब लेते जाना देखो पुनिम जी ये रही इस कम्पनी की टोपी और चश्मा बाकी कुछ बचिया महिंगाई मार गई क्या और नहीं तो क्या अगर तुम मुझे रुपया नहीं दोगे तो मुझे अपने लड़के की कीमत कहीं और से वसूर करना होगी लेकिन दामाद तो कन्यादान से मिलता है मिला करता था अब खरीदा जाता है और तुम्हें भी गरीदा होगा लेकिन मेरी मजबूरी तो समझो मैं भी मजबूर हूँ लेकिन पुराने तालुकात को नजर में रखते हुए मैं तुम्हे आट दस दिन की मुलद देता हूँ ताकर तुम बाद में ये न कह सको कि रामचंद जबान दे के पड़ गया आट दस दिन क्यों आप अभी सुन लीजिए शाबाश बेटे ये हुई न बाद तुम्हारे जैसे भाई के होते हुए ये कैसे हो सकता है कि सिर्फ बीस जार रुपए के लिए बहन का रिष्टा तूट जाए भाड में गया इसा रिष्टा पिताजी जो राशन वाले का उधार चुकता नहीं कर सकते जिन्होंने दो साल से इस मकान का किराया नहीं दिया वो इन्हें बीस हजार रुपए कहां से देंगे मात जल्दी हिसाब होगी रामचंद भारत नादान है इसकी बात छोड़ दो मुझे आट-दस दिन की महलत दो आट-दस दिन के लिए अपनी नीन को क्यों हराम करती है इनसे आज ही कह दीजिए कि कर दें ये अपना बेटा निलाम और कमालें बीस हजार रुपया चमपा की किसमत में होगा तो उसे प्रकाश से अच्छा लड़का मिल जाएगा प्रकाश से अच्छा तो क्या अब तो प्रकाश भी नसीब नहीं होगा ऐसा मत कहो ऐसा मत कहो मुझे तरस खाओ राम चेंड मेरे पिता जी ने कितने चाओ से यह रिष्टा माना था वो कितने खुश थे चमपा राम चेंड के घर जा रही है मैं कुछ भी करूँगा मैं तुम्हे बीज़ार रुपय दूँगा मैं बचन देता हूँ राम चेंड मेरे वापस आने पर खुश नहीं खुश तो मैं बहुत हूँ बहन लेकिन यह क्या मुझे आने की ख़बर नहीं दूए नहीं सहीं मगर भारत को न चिथी न तार मैंने मैंने इसकी जरूरत नहीं समझी था भारत भाईया यह सब लो कहां गया आपके पिता जी की तब्यद बहुत खराब थी उन्हें हस्पताल ले गए हैं इर्विन हस्पताल मिस्टर भारत अगर यह इंजेक्शन और दवाईया आप चल्दी से ले आएं तो मुम्किन है हम इने बचा सके जी वैसे है अंदोबस्त हो जाएगा क्या बात है तुलसी इतनी रात गया अंजगाया अपने बाबू को आपका घर मालू नहीं था क्या बात है भारत निम जी मुझे कुछ रुपया चाहिए है रही हिसाब तो कल सुबह ही होगा हिसाब की बात नहीं हो निम जी मैं मुसीबत में हूँ मेरे पिता जी बहुत सक्त बिमार है बोले मदद कर दीजिए जिंदगी बरहाइसान मंदर होगा राम कसम भारत अगर मेरे पास कुछ भी होता तो तुम्हारी मदद करने में एक पल की देर नहीं करता अच्छा है जो सच बोल रहे है राम कसम राम की जिम बाबु ये बाबु लोगों के पस दवाई के लिए भी पैसा नहीं सवाल दो पांच रुपय का नहीं तुलसी सवाल दो पांच सो रुपाउं का है तो आप क्या करोगे अखरी उमीद मुनईम जी से थी उन्होंने भी इंकार कर दिया बाबु तुम्हे ही थेरो मैं अब भी आई तुलसी बस दो मिनिट के चुटी मैं गई और आई तुलसी बाबु तुम्हे उन खिलोनों की कसम जो तुम मेरे बेटी के लिए लाए थे मेरे इंतिजर करना तुलसी तुने आकर मेरे घर का दरवाजा खचच आया मेरी तो किसमत खुल गई बोल क्या सेवा करूँ लाला तुने कहा था न एक पर फिस से आजा तुलसी मुमा के दाम दूगा ले तुलसी आगे बोल सेवा में क्या हरपन करूँ साथ सो रुपे साथ सो रुपे हाँ लाला उस तिन तुम तिनों ने मिलकर मेरी कीमत लगई थी आज मैं अपना सौदा खुद करने आया हूँ जल्दी से दे लाला वरना कपड़ेवाले के पास चली जाओंगी वो तो हजार भी दे देगा किस मन्हुज का जिक्र कर रही है दुकान पर आजा पहले रुपे दे दूँगा जल्दी क्या है जल्दी है लाला तु देता है कि मैं जाओं कहीं ऐसा नहों कि तु साथ सो रूपे लेकर रफु चक्तर हो जाए लाला तुलसी जबान की पक्की है और जानते हो तुम्हारी आउलाद को मजदुरी करके पालती हूँ और यही नहीं तुम लोगों का पुराना हिसाब भी चुकता करें अरी पुराने हिसाब को छोड़ जल्दी से देदे लाला मैं गी और रहीं अच्छा दुखान पर आजाना है लेए साथ सो रूपे दुल्सी तुम्हारा उगला इसलिए नहीं गोंड सकता कि पाप में बली दान है असलिए नहीं छूशकता कि बली दान में पाप है दुल्सी अपनीつग बेजकर तु मेरी मदद करना चाहती है बाबो, इजद तो पहले इन्होंने डूट ले थी, आज तो बेहजदी का सौदा करे थी, ला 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 तुल्सी मैं जानती हूँ बाबो, तुल्सी इस लायक नहीं है, कि तेरी रामयन का कागज भी बन सके, मगर, मगर तेरी मजदूर साथी तो हूँ मेरी मजदूर साथी, मजदूरी कर, और खा अपने मजदूर साथी की सौगंद, कि आज के बाद तु कभी किसी के लिए अपना सौदा नहीं करेगा खा दूसी और समाज के कलंक, इस से पहले कि मैं तेरा मू तोड़ दूँ, दफ़ा हो जा, दफ़ा हो जा बगर बाबू, तुमारा बाप बिमार है, बुलसी, अपनी किस्मत बिमार है, हाँ, तु घर जा, मैं अपना बंदोबस्त कर लूँ, ये रही आपकी दुआईया, और ये रहा विल, पांचसो पच्चीस रुपे, लेकर मेरे पास तो सिरफ पच्चीस रुपे हैं, तो फिर पच्चीस रुपे की दुआईलो भाई, मेरे वक्त क्यों बरबाद किया, देखिए, मेरे, मेरे पिता जी बहुत सक्त बिमार है, एक दिन मेरे पिता जी भी बहुत सक्त बिमार थे, मुझे गलत मत समझे, मैं, मैं पड़ा लिखा हूँ, डिगरी वाला, आख ये डिगरी अ मैं जानता हूँ का तुम असली चहरा और असली मजबूरी लेकर आये हो, लेकिन मैं भी मजबूर हूँ, क्योंकि ये दुकान मेरी नहीं, एक्स्क्यूज मी, हेलो, चुखल कैमेस, वाज दुवाज, एए, क्यारो, चार, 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 अग्ला, बुझा, बुझा, भाना तर्श, भारत, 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 बस एक चोरी करना बागी रह गया था, पिदाजी कैसे हैं, तुम्हारी जमानत कल सुबह होगी, और फिर केस भी खतम हो जाएगा, चलो, नहीं, मैं, मैं खुद ही चला जाओंगा, सुनो, जहां आज जाना है तुम्हे, वहां मैं ही लेकर जा सकती हूँ, हाँ, बाप पीमारी में तलपता रहा, और जिदी बेटा डिगरी जेब में लिए बेकार खुलता रहा, और भाया, आखरी सांसों में, जब बाप को पता चला, कि उसका बेटा चोरी करते हुए पकला गया, तो उसने दम थोब दिया, ऐसी आउलाद से तो ना होना अच्छा है, लोग ठीक ही तो कह रहे हैं, पिताजी, और आप भी ठीक ही कहा करते थे, यह डिगरी कर्ज है मुझ पे आपका, मैं ना तो इसे चुका पाया, और नहीं चुका पाँगा, साब अपना कर्ज वापस ले लिजी, पिताजी, जिस इंसान ने नौकरी की आखरी उमीद को भाड़ के चला दिया, उसका जिंदगी में कुछ नहीं हो सकता, सर, सर, इनोटिस, मुझी नौकरी से निकाला जा रहा है, ऐसा क्यों? दफ्तर में उसे ही रखा जाता है, जो दफ्तर के लिए ठीक हो, तो क्या, तो क्या सर, मैं दफ्तर के लिए ठीक नहीं? छोड़ी वादों कर ज्यादा भहस करना मुनासिब नहीं, तुम जा सकती है, आप? हाँ, मैं मोहन के मा हूँ, आप शीतल के भाईया और भाबी है, जी. आप सुनेंगे अपनी बहन के करतू, इसने अमरीका में क्या क्या किया? क्या किया इसने? इसने हम मा बेटे का दिल जीत लिया, जी? और मैंने अपने बेटे को हुक्म किया, दफ्तर पहुंसते ही शीतल को नौकरी से निकाल लिए. जिस लड़की को मैंने अपनी बहु बनाने का फैसला किया, वो मेरे पेटे के दफ्तर में नौकरी करें? रहाम रहा. शीतल, इसलिए तु मैंने तुमसे कहा था, कि ओफिस में उसे रखा जाता है, जो ओफिस के लिए ठीक हो. ठीकी गातना में. महुन साब? अब आप यह मत कहिएगा कहां राजा भोज, कहां गंगु तेली. आपके बहन में जो गुन है, पूछे मां. कहीं, यह रिष्टा मन्जूर है. यह आप शीतल से पूछ लीजी है. जब पूछने पर मेरे बेटे ने मना नहीं किया, तो यह क्यों करने लिगे? बोलो, बेटी. अगर आप लोग इजासत दे हैं, तो मैं शीतल से अकेले में बात कर लूँ. क्यों, शीतल? हाँ, हाँ, आईए. शीतल, मैं उस दफ्टर का मालिक हूँ जह तुम काम करती हूँ. इस दबाव से दबकर शादी के लिए हाँ मत कहना. शादी दिया जिन्दगी का सौधा है. और जिन्दगी एतनी सस्ती चीज नहीं है, जो कि सिर्फ नौक्री के हाथों पिक जाए. क्या तूटा? जी, जी, कुछ खास नहीं. फिर भी अगर मन ना माने, तो कोई बात नहीं. दफ्तर में तुम्हारी इज़त और भी बढ़ जाएगी. आपे. आसान सी बात है. तुम किस विचार के समंदर में डूक गई? सार, जो इंसान छोटी-छोटी खोशी को ढूंता हो, उसके सामने खोशियों का भंडार खुल जाए. तो उसे यकीन नहीं आता, वो फिर बहुत सी समंदर में जूच जाता है. सार, आपने मुझे इस लाइक समझा, यह मेरे खुश किसम दी है. देखा, बहुत बड़ी मोटर में आये थे. छोटी मोटर की नीची आने वाला शायद बज भी जाए. बड़ी मोटर उसे कुचल डालती है. सीतल, यह क्या किया तुमें? जो कुछ किया ठीक किया. भारत गरीब है, इसलिए उसका साथ छोड़ दिया. भाईया. कल अगर मोहन बाबु से भी कोई अमीर आदमी आ जाए, तो क्या मोहन बाबु कभी साथ छोड़ दोगी? भाईया, मैं आपकी बहन हूँ. और बहन की खुशी से जला नहीं करते. मैं जला या नहीं जला, यह मैं नहीं जानता. लेकिन भारत को राह कर दिया तुमें. भाईया, मैं कब तक देखती रहती कि कब उसे नौकरी मिलेगी, कब वो कमाएगा, कब जिन्दगी में सुप देगा. भाईया, जो आदमी चोरी करके भागते हुए पकड़ा जाए, वो जिन्दगी भर भागता रहता है. बहसों का साथ मिन्टों में छोड़ दिया. जब तक साथ देने के लायक था मैंने साथ दिया. अब क्या? गरीबी के सिवाए भारत में और क्या बुराई है? भाईया, तुम गरीबी की चार दिवारी में रहकर गरीबी के हो गए हो. मैंने मोहन बाबू के साथ दुनिया देखी है. और आज जिंदगी में पहली बार जिन्दा रहने का मौका मिला है. यह तो बहुत पहले हो जाना चाहिए था. भाईया, जाओ तुम्हें मोहन बाबू के घर जाना आए. नहीं भारत, मैं नहीं जाओगा. भाईया, तुम शीतल के बड़े भाई हो. और बड़ा भाई, पेता समान होता है. हाँ, तुम्हें मेरी सौगन जाओ भाईया. भाईया, तुम बेदर जाओ. तुम्हें मैं कुछ दूसरा प्रोग्रम रिस्ट कर लेंगा. नहीं, शीकंदर नहीं. मैं जानता हूँ, कि यह दुनिया आसेगी, कि बाब की चिता की राख भी ठंडी नहीं हुई, और बेटे ने गाना शुरू कर दिया, लेकन यह दुनिया यह नहीं जानती, कि उसी बाब की अनंतिन संसकार की सारी रस्में पूरी करने के लिए, मेरे पास भूटी कौडी भी नहीं. दीवी पे गाऊंगा, कुछ रुपया तो मिलेगा, कुछ पाग तो मुझेगी. पेटे, एक अंगुपी को छोड़कर, सगाई की सब रस्में पूरी हो गई. यह ले, शीतल को पहना दे. अरे, हाउसपोन? जी, जी यह, यह तो मामली से अंगुठी है, अभी उतार देते हूं. जी, जी, जी कौन? अंगुठी, मुली में. तो कर्वादी जी? जी। जार्ने रहने भगवान कैयं, और अंगुठी की टुबात है, बाई हाथ में लावाइग OWन आप में – दाई हाथ में लावदाई हाथ में! क्ताफ, क्ताफी кра क्ताफ, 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 क्ताफ रिदी? हमारे विछी संगीत कारिक्रम में प्रस्तुत है गीत गया कलकार है भायरे और नहीं बस और नहीं रम के प्याले और नहीं और नहीं बस और नहीं रम के प्याले और नहीं दिल में जगा नहीं बाकी रोप नजर अपनी साकी और नहीं बस और नहीं रंग के प्याले और नहीं और नहीं बस और नहीं सपने नहीं यहां तेरे सचाई का मोल नहीं चुप हो जा कुछ बोल नहीं प्यार प्रीत चिलाएगा तो अपना गला गवाएगा पत्थर रख ले सीने पर कस्मे खा ले जीने पर कस्मे खा ले जीने पर गौर नहीं है गौर नहीं पलवानों पर और नहीं आसु आसु धलते हैं अंकारों पर चलते हैं तो और नहीं बस और नहीं कि ऋड़ों मौर नहीं कि देविरू कितना गर्म हूं जमाने को कितना गर्म हूं जमाने को कौन गुलों को गिनता है कौन दुखों को चुनता है हम दर्दी का फूर हुई नेकी चकना चूर हुई जी करता बस खो जाओं कफन ओड़ कर सो जाओं कफन ओड़ कर सो जाओं दौर नहीं ये दौर नहीं इनसानों का दौर नहीं फर्ज यहां पर फर्जी है असली तो खुद गर्जी है तो और नहीं बस और नहीं रम के प्याले और नहीं और नहीं बस और नहीं बीमार हो गई दुनिया बेकार हो गई दुनिया मरने लगी शरम अब तो बिकने लगे सुनम अब तो ये रात है नजारों की हैरों के साथ यारों की तो जी है बिगार दू सारी दुनिया उजार दू सारी दुनिया उजार दू सारी जोर नहीं है जोर नहीं दिल पे किसी का जोर नहीं कोई आग मचल जाए सारा आलम जल जाए तो और नहीं बस और नहीं उनके प्याले और नहीं वाह वाह जब कोई दिल जला गी छेड़ता है तो दिलों में आग लगा देता है और वो क्या शेर था तो जी है बिगार दू सारी दुनिया उजार दू सारी वाह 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 क्या शेर भाह क्या वाह भूम के प्याले और नहीं को प्राइब नहीं हुआ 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 है जम्ता के बट्टी क्यों जन्म लोगा है जिस जिस का बिल अदा नहीं किया उसी ने कनेक्शन काट दिया थार है राम चंद जी ने चिक्टी भीजवाई है परना तो क्या लिखा है क्या लिखा? क्या करूगी सुनके मा? सब खर यह तो है चंपा के होने वले ससुर ने लिखाया कि अगर एक महिने के अंदर उन्हें रुपया ना दिया तो फिर दोश उनका ना होगा लानत भेजो ऐसे रिष्टे पर इन्हें ऐसा खत लिखते भी शर्म नहीं आई देखो भाहिया ना तो चंपा कॉलेज जाएगी और ना ही मिलोड़ी लेगी हम लोग मेरे मजदूरी करके अपना खर चलाएगी लीपक जब तक इस खर में मैं सिर्फ एक बेटा था ना मैं भी तेरी तेरे भगावत की बात ही किया करता था अब नहीं कर सकता दीपक तुम ही ने तुम ही ने बताया ना के पिताजी के आखरी शब यही थे के अगर चंपा का यह रिष्टा तूट गया तो उनकी आत्मा को सुख नहीं मिलेगा जीते जी नहीं मिला करने के बाद तो मिलना चाहिए भाईया अब तक सारा बुज़ा आपने अपने कंदों पर लादा अब नहीं क्यों अब मेरे कंदे कमजोर हो गएं क्या अगले इनमें इतनी ताकत है कि तुम्हें तुम्हारी जिक्री के लिए जी इंदहान का ताख़ा दे सको इन कंदों में अपनी ताकत है मैं चंपा के हाल पिले कर सको सब कुछ वैसी होगा जैसे पिताजी चाहते थी मुझे काम के सिल्सले में किसी से मिलना है अभी गया और अभी आया सेड़ जी कोई भी ऐसा काम कोई भी ऐसा काम इससे मुझे एक महीने के अंदर भेन की शादी के लिए पी सजार रुपया भाई की इंतहान का दाखला मिल सके मैं वो काम करने के लिए तैयार हूँ तो इन कोरे कागजाद पर दस्त्रत कर जो आज़ जो अच्छा हूँ तुमने अपना रास्ता बदल दिया पंदेती जी अब है ना तुमने दिने एकदम फिर जाएंगे तुम तुम देखते ही देखते अमीर बज़ जाओगे भूनने के लिए गाड़ी और फिर रहने के लिए आली शान मकाम मुरली वाले का पुजारी हूँ उसके सुदर्शन चक्र से अपना चक्र चली जाता है अगर किसी दिन ये चक्र ने चला तो असम पुरानी दिल्ली के क्या कह रहीं आप नहीं नहीं जिस्ट फर्स करो के इस गंजे सॉरी मिस्टर कमलदीप और इनके साथी ज़नाज और कपड़ा खोदा मुं में दबाके भाव बड़ा देते हैं मिस्टर क्या राजन ये और इनके कुछ तीन हजार साथी सिमेंट और लूहा ब्लैक में बेचके नफ़ा कमाते हैं फर्स करो कि अगर ये सब पकड़े जाएं तो पुरानी दिल्ली की पसीन आ रिया है अगर सरकार को ये पता चले कि आप और आप के दूसरे साथी जनता को दुखी करके सरकार को खतम करने के लिए दूसरे मुल्क से पैसा भी लेते हैं तो पुरानी के साथ साथ नई दिल्ली के कसम भासी पक्ती है सेट जी डर गए जूटी कपड़ा और मकान पर कबजा करने वालों के दिल छूए जैसे मैंने तो मजाग किया तो डाले मलिका एनेकी राम ऐसा मजाग मत किया करो सेट सी भारत आगे तुम जिस हट सी काम हो गया मल दिया मल लिया यह रहाप का बैग मेरा बस चले तो हम शादी में एक पल भी देर नहीं दो लेकिन मा का कहना है के शादी का महुरत कुछ मईनां तक नहीं और मा' का कहना मैं टाल नी सकता और मागी होने वाली बहु एक छोटे से घर में रहे, यह मैं बर्दाश्ट नी कर सकता। और शादी से पहले हम दोनों साथ में रहें, यह समाज बर्दाश्ट नी कर सकता। इसलिए घर लिया है। शादी तक तुम, तुमारे भाईया, तुमारी भावी इस घर में रहना कैसा हैगा? It's a beautiful house पहस्चाना मुझे ओ तुम दोस्त, उस रात के लिए मैं मौफी चाहता हूं उस रात तुमने वही किया जो तुम्हें करना चाहिए था दोस्त, किया तो तुमने भी वही था, जो उस वाद तुम्हें करना चाहिए था सुनो, तुम आज भी असली नकली चेहरा भाईचानते हो सच और जुट तो इनसान के चेहरे पर लिखा होता है तो ये लो, हजार रुपया किसलिए? अगर कोई मेरी तरह हालात का मारा असली चेहरा और असली मजबूरी लेकर आए तो उसके पीछे पुलिस मत तुड़ाना मेरा बाप तो नहीं बच सका शायद उसका बच्चा है वाबा, क्या घर लिया है भारत ने, मदा आ गया आप रुपया तो गिनिये बेटे, तुम क्या समझते हो अगर ये रुपय तो मुझे नहीं देते तो क्या मैं रिष्टा दोड़ देता? मैं इतना कमीना नहीं हूँ सच? बगवान की कासम अगर इन रुपयों के बगाइर ही चमपा का ब्या हो सकता है तो बोलिए बारात कब लाएंगे रामचंद जी रुपय? रुपय अगर ना दूं तो तो दोश मेरा नहीं अभी तो आप कह रहे थे के आप इतने कमीने नहीं वो तुम्हा मजा कर रहा था तो इसका मतलब यह हुआ क्या आप कमीने हैं बिठे मैं तुम्हारे स्वर्गिये पिता का बच्पन का दोस्त तुम्हारा चाचा हूँ चाचा येलो नोट और टाटा अच्छा जब का तुम लोग कहोगे शादी पकी शादी हो जाएगी धन्यवाद वाव वाव भया मज़ा आ गया ठीज ठीज अपने होने वाले ससुर के बारे में ऐसा कहते हैं होने वाले है न मा है तो नहीं बिलकुल आओ आओ देपक बनगा इंस्पेक्टर हो गई जित पूरी सवाल जित का नहीं है भया देपक अचिए आज जब अपने पास सब कुछ आ तो फिर ये नौकरी करने की क्या जूरूरत है भया हमने डिग्री का और डिग्री ने हमारा बढ़ा अपमान किया है और आज जब मेरी डिग्री हमें मान दे रही है तो हमें भी इसे मान देना चाहिए मां सुना तुमने तुम्हें इस सोच में डूप गई मां विजय की अल्ला खेर करे क्या बात है हमीद मियाज अल्ला को बहुत याद कर रहा है अबे नास देख तू भी तो कभी राम का नाम लिया कर लेता तो हूं रोज मैं तो हमिशा तेरे मुझे तेरे भाई का नाम सुनता हूं जब सुनो तो एकी रट हमीद मियाँ, मेरा भाई भारत क्या इंसान है क्या गैरिक्टर है, क्या किरदार है मेरा भाई मुझे नहीं मारता तो शायद आज मैं इस सीमा पर लड़ने वाला सिपाही नहीं होता, देश का दुश्मन होता, अमीदिया में अपने आपको लक्षमन तो नहीं कह सकता है, लेकिन, मेरा भाई राम है, राम, अगर तब यह ठीक नहीं है, तो आराम करो, बिलकुल फिटू साप, तो फिर यह खा वाज में डॉक्टर, यह बीमारी नहीं, आदत है, आदत साप, लेकिन दुश्मन के अलाके में कभी-कभी सांस भी रुकनी पड़ती है, उस समय अगर तुम्हे यह खाशी का दोड़ा पात तो, बाई गॉड, फरांसिस अपनी सांस को रोक कर खाशी को भी खा जाएगा पुलिस से बचने के एक ही रास्ता है, कि गारी छोड़ कर भाग जाएगा, भारत यह समाल कर रखो, इसमें दो क्रोड की हीरे हैं पुलिस तो निकल गई, लेकिन ये मलका नेकी राम कहा मर गई? आप ले क्या नशाय देशे शराब अपनम? अरे, तुमने मुझे पहचान लिया, कैसी लिखते हैं? बाबुजी आगा, राम प्यारी, बुला पंडित को दिला दे फेरे पेरे, बाबुजी बेजियाने हमें सब कुछ बता दिया, इसके माबाप शादी के खिलाफ थे, तुम इसे भगा कर ले आए, घर वालोंने पुलिस पिछे लगा दी, इसलिए माने राम प्यारी से कहा, कि राम प्यारी इसे ऐसी कप्ड़े पहनाते, ये दूलन भी लगे औ पुलिस भी ने परचानिक है, बात बसना है, पंडित जी, पंडित जी, तो क्या दूलन नहीं, शादी जराने माला पंडित है, नहीं, काका नहीं, ये पंडित भी और दूला भी है, पंडित जी, इस गाउं के खुलियावा में तुम भी खुलियावा, तुम भी प्ल का फ़ल और नशी का नशा दुख ओ नम, मौका तो देख लिया होता अगर पोलिस आ गई ना तो तुम्हारा ये नशा हम सबको लेटूपेगा ना धरंबुरा, ना करंबुरा, ना गंगा बुरी, ना जलबुरा ना धरंबुरा, ना करंबुरा, ना गंगा बुरी, ना जलबुरा पर पीने वालों को ओ पंडित जी ना करना कभी नसीहत, पीने वाला मरते मरते बस करता यही वसीयत ओ, पंडित जी मेरे मरने के बाद पंडित जी मेरे मरने के बाद पंडित जी पंडित जी मरने के बाद पंडित जी मरने के बाद कात प्रे मेरी आपिन वाले सा थैक्ल क्रावस मौत पे मेरी ओपीने वाले आँख जो तेरी भर आए मौत पे मेरी ओपीने वाले आँख जो तेरी भर आए पीजाना तू आँख के आशू पर पुछ जाब ना दिना पंडिक जी मेरे मरने के बास सफर आखरी लंबा है सफर आखरी लंबा है कोई सात में साती तो चाहिए सफर आखरी लंबा है कोई सात में साती तो चाहिए जूंके पहुचो जन्नत तक में जूंके पहुचो जन्नत तक एक दो तल साथ तिका दिना पंडिक जी मेरे मरने के बास सफर एक कपड़े देखिए यह कपड़े किसके है मेरे है बाजीबान के यह कपड़े किसके है पुच के रहे हलो हलो एगल फोर जेरो टू स्पीकिंग गश्ट पार्टी के मताबिक पुल तूटने की वज़े से बढ़ती हुई हिंदुस्तानी फोज घर चुकी है बजाए वेस्ट को यह लोग अपने टैंक्स एस्ट को भेज़ें तो ना सिर्फ अमारी कंपनी बच जाएगी बल्कि हमारी अटिल्रीन के टैंक्स उड़ातेगी बगर यह कैसे हो सकता है हम लोग तो सिर्फ पांच है हो जाएगा बत्सित हुग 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 तूजया शंट तूओत हुआ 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 है हुआ हुआ ही हुआ ह protections एाउ भारत, क्या हुआ? कुछ नहीं, वहाँ तो फिर सामने वेको खिर्ल जिरay सर, सिर्फ चारी लाशे मिली है करके लुष झारी लाशे लुष लाशे मिली लुष वुष भुष जो रखे लुष वुष बजया जिली लुष खेंटे लुष हेलो, हेलो एगल फोज जिरो टू अभी अभी ख़बर मिली है कि हिंदुस्तानी फोजों ने पुल बना लिया लिए इसलिए वेस्ट के बजाए अगर इसकी तरफ अपनी टैंग फोज बेजी जाए तो बेटर आएगा लिए ऑफने साथी बच जाएंगे हमीद भाई Support अभी अपने साथी बच जाएंगे 10 स्वीन पर तो अट मांने के लिए परबाबुन से तुम्हरा मजदूर साथी अभी आहीं कि अबसके फालेे चिःए निशतरदी दोकीडल कि ano प्राइक हो गया है कि वो अपने मजदूर साथी के रहने के लिए एक मकान, बहने को अच्छे से कपड़े, और खाने के लिए अच्छी रोटी का बंदोबस्त कर सके, कालाओंगा और तुम लोगों को इस पस्ती से दूर ले जाओंगा, चलो हरनाम सिंग, कार तक छोड़ाओ मैं भी चलती, नहीं तुलसी, तुम बावा के साथ वापस जाओ, इन्याने में तकलीफ होगी, चलो हरनाम, मैं प्राजी को दरा गड़ी तक छोड़ जाता हूँ, मैं पायन प्राइक खुलके बाता करांगे, अलो द्याने जानाना वापस, चलो प्राजी, आज तो उठाई वाई वो बड़े मकान में जा बसेगी, कौन हो तुम लोग, जी हम आपके दामाद हैं तीनो, तो तुम ही वो भेड़िये हो, अरे सासूर जी, अब भले भेड़िये को हो ये कुत्ते, हैं तो आपके अपने ही, देखो, मैं कह तु मेरा पीछा छोड़ दो, अरे तुलसी, अगर आध हमने तुम्हारा पीछा छोड़ दिया, तो कल तो ये बस भी छोड़ देगी, नहीं छोड़ते, तो तुम लोग नहीं मानोगे, ठीक है, मैं चलती हूँ, लेकिन मेरे बाबा को भी साथ ले चलो, बाबा, चलो, चल भई रासनवाले, उठा अपने सासूर की रेक का पीष, कि वई ड्रिकर! उस extreme का भीष, तुम एक स proteins भाप, पुम़ सरेका हूँ, लेक भीष, दिक भीष! हुई, हुई! हुई, यिहादक पीष! वहहुवा, एसे आवाल रीसे आवNo, एक्यक्ति वहूज! यहाद वहुवा. बैंगु थो का, बैंग बाति हें। खुझा, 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 खुझा दो सीट पुन्ना पुन्ना मुन्ना पुर्ण कुर्ण खकीक सि हो dus आए सिस्कुन मूद्ग! धुराव की ए दिस जाओगा! इन खनो ने मेरे बाभा कुंपाचाला... ने मुने कुंपाचाला! तरिवस्ति आपकालिग! मैंने तुमको पहले भी कहा था कि तुलसी मेरी पैल है और इस देश की बेटी और मैंने तुलसी को कहा था कि कसम वागुरू दी अगर तेरे जीवन में कोई रावन आया ना तो मैं उसकी करदन को कट डालूगा सुलिगी तुला होगा प्हरू दालूगा पाल्दम दूरू राव मेरा पहाडा मिठा जागे अद वागम ऑ्साज़र वागम गटी वागम ऑ्साज़र, वागम आपरादी कुल्म माराच केहने शन कि सवा लग से एक रडाओं ता गोविन सिंग नाम कहा हूँ मेरे सिमे तो सिर्फ तीन ही आए तो लग तीन रावन मार के अर्राम सिंग को फासी लगती है तो लगण दो की परक पंदा हरनाम सिंग सारी पस्ती जानती है कि तुमने दोशो आपी वो लोग थी और हरनाम सिंग आज अपने पास सब कुछ है मैं इंसाफ के लिए बड़ी से बड़ी अदालत का दरवादा खट खटाऊंगा बड़े से बड़ा वकील करूंगा तुम बरी हो जाओगे हरनाम सिंग बबू मैं यह और आपके घर क्यों नहीं बबू मैं इस लाइक नहीं कि तुलसी एक तिन मैं मुसीबत में था तो तुम अपने आपको बेशने के लिए तयार हो गएंदी और आज कहती हो कि तुम इस लाइक नहीं कि मेरे साथ मेरे खार तुलसी, तुम्हारी रामायन में राम नहीं, मेरी रामायन में सीता नहीं, हाँ तुलसी, चलो घर चले, हाँ, यही है तुलसी, मेरी मज़्दूर साथी, आईसे यसी घर में रहेंगी भया विजे विजे मा विजे, कहाँ खो गया था रे विजे, कहाँ चला गया था तेरा, तेरा पासू कुछ नहीं, मा मोर्चे पे था, देख नहीं रही है वर्दी भया हाँ मैंने कहा तो नहीं कि जब तक इस लाइक ना हो जाओं, कि अपनी शकल दिखा सकें, घर वापस नहीं आओं पुजे हाँ जे, हम तो इस लाइक भी नहीं, कि भया हमसे बात भी कर सके अरे चंपा तेरी तो चंपी करगा मशरी करके है, मेरे हिस्ते की राखी रखिये न दायने हाथ में ना सही, बाय हाथ में बांदे न भारत, आप, यह आज कर तुम भारत भारत करने लगी, अगर तुम्हे नाम बहुत पसंद है तो चलो, आज से हम अपना नाम भारत रख लेते अपने कॉलेज में शीतल ने एक ड्रामा किया था, उसके हिरो का नाम भारत था विलन चे नाम मोहन तो नहीं था नेगी राम प्लान के मताबिक आप लोग अपने अपने प्राविंस में अपने अपने प्रांट में ग्याओं, चावल, सर्सों का तेल, मत्टी का तेल, घी, बाजरा, मक्का, खाने पीने की हर चीज को खरीद कर खुफिया गदामों में दबा दें जैसे जैसे माल दबेगा, वैसे वैसे भाव उठेगा, एक करोड की लागत पर बीस करोड का मुनाफ़ा होगा, बोली आपका मन्जूर है, मन्जूर है, मन्जूर है, मन्जूर है, वाव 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 वाव, ये हुई ना एक ता, मुझे खुशी है, कि आपने नेकी राम की बात मान ली और इस खुशी के मौके पर मैं आशा रखता हूँ कि आप नेकी राम के घर पर आकर एक छोड़ी दावत कबूल फरमाएंगे और मौन बाबू स्वाग्तम स्वाग्तम आप जैसे होनारादमी को देखकर तभीद बाग भाग हो जाती है ठागवान करे बिजस्ट में आप जैसा इमान दार हो जाए आई आखो दोस्तों और आ फेस। चाले फैँनेμο बiquल एक all वाल्रेट अधे बालव। आप अधे आद कीजिक पार्टी में तềका हुए आपको यद कर दीक पर दीक होगे हॉ हमें किसी पार्टी मिले होंत reason पार्टी में नहीं सहाग अपने इन्हें वे ठीवी पर देखागो आजी वी, है अब यादा है, हम लोगी मंगनी की रात थी, मैं बहुत खुश था, और आपने एक दर्ट पर अगाना सुना कर, उस खुशी की घड़ी को चार-चांग लगा दिये, क्यों जीते? महान बाबू, खुशी के मौके पर दर्ट भरा की छेड़ना, भड़ी मनहुसी बात होती है, मैं उसके लिए शर्मिंदा हूँ, अरे, यह कहकर आप मुझे शर्मिंदा करें, कीतल, बुद्बनी खड़ी हो, भूल गई अपने पराने दोस्तों को, नहीं मुझे पैचाना, और नहीं भारत को, तो आप दुनों एक दूसरे जानते हैं, पुरानी पहचान है, हाँ महन सहब, शीतल ने बहुत कीत काये हैं टीवी पर, क्या जोड़ी थी इसकी और भारतल, अरे, शीतल, हम सही परदा, बस, यूहीं, कभी मौका ही नहीं मिला, मौका मिला नहीं करता, मौका जूंडा जाता, तो इसे अच्छा मौकार कब मिलेगा, शीतल भी है, और धरत भी, और हम भी, तो हो जाए, एक मुदद हुई है, इन दोनों के गीत को सुने हुए, क्यों शीतल, मिल गया न मौकार, मगर, मैं, मैं सब कुछ भूल चुकी हूँ, शीतल, मैं सब कुछ भूल लेकिन आपको अकेले ही जाना होगा, क्योंको शीतल तो सब कुछ भूल चुकी हूँ, कोई साथ न दे मेरा, चलना मुशे आता है, हर आग से वाकिव खुन, चलना मुशे आता है, तो छेट दो नगमा, भरकाद दो चिंगारी, और लगा दो आग महफिल में, में ना भूलूंगा में ना भूलूंगा इन रस्मों को, इन गस्मों को, इन रिष्टे नातों को, में ना भूलूंगा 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 समय की धाराने, समय की धाराने मर रह जानी है जो घड़ी जीने, वो जो घड़ी जीने वो ही रह जानी है मैं बन जाओं सास आखरी मैं बन जाओं सास आखरी तू जीवन बन जाओ जीवन से सास का निष्टा मैं ना भूलूंगी मैं ना भूलूंगी मैं ना भूलूंगा आ-घा-घा बरस का साहन हो महकता आगन हो कभी दिल दुलहन हो गगन बन कर जूँए चलो ना है मोड़े कभी ना संग छोड़े नजर नहीं आना है कहीं बिबस जाएंगे ये दिन कट जाएंगे अरु क्या बात चली जो देखो रात ढली ये बाते चलती रहें ये राते ढलती रहें मैं मन को मंदिर कर दा लूँ तो अफाजन बन जा मंदिर से पूजाता रिष्टा मैं ना भूलूगा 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 मात ओूखा मैं भूभा मैं चलता वा दाना मैं वालूप सुना तुमने बादेचा गाई, हुजे बादेचा लोगाई गुटनाइट । आपके बारे में इतना इतना सुन चुका हूं के लगता है, आपको सदीॉं से जानता हूं। परकुदार वैसे आपकी उम्र कितनी है। काट दीनवाद, खेर भाई जान, किस्सा मुक्तसर सा है। यह वीजे है ना वीजे, हर वक्त आपके नाम की रट लगाए रहता था। और कहता था, कि हमारा देश मेरे भाई जैसे इंसानों के बल पर जिन्दा है। और सच पुषितो भाई जान, जंग के मैदान में जिस जजबे ने कमाल कर दिखाया, वो जजबा आप है। हलो, वह बाल से बोल रहा है, हाँ बोलिये। पंदरान लाख का क्यों दबा लिया। बहुत चा किया, बहुत चा किया। वेरी गूट, वेरी गूट हेलो पठगा से बोल रहा है यह को हेडी स्वाग वारिक अधिया अरे वजसे अधिया आज को है। आज तो लाल किले पर प्रदान मंतरी की स्पीच है, मैंने आज तक मिस नहीं की की सब्सक्राइब नहीं की याए बहुत तक मिस नहीं की अजय को इस समर्जवान को यह शेष के लिए शहीद हो गए अगर जियो तो इस देश का सचा शेरी बज़ा। नौजवानों को हमसे भी जाजा एक मजबूत शक्ति शाली भारत की जरूरत है। और भारत के नौजवानों की उतनी ही जरूरत है। भारत! आज तुम्हे रोटी, कपड़ा, मकान की जरूरत नहीं। तो प्रधान मंतरी के भाशित जुनाई देने लगे। तुम चाहते हो दबायवा अनायच बाहर निकाल दिया जाए। सेट जी, रोटी, कपड़ा और मकान की जरूरत तो इनसान को सद्यों पहले भी थी। लेकन तब उसकी जरूरत पूरी हो जाती थी। सिर्फ इसलिए कि तब अनायच दबाने वाले सेटने की इराम नहीं थे। भारत! अनायच दबाने वालो जरब बाहर निकल कर राशन की दुकानों पर भीड तो देखो। राशन की दुकानों की भीड कम करना हमारा काम नहीं, सरकार का काम है। हमारा काम समाजवाद के सपने देखने वाली सरकार को खत्म करना है। सेड़ जी से पहले के हालात के मारे हुए 60 करोड इंसान अपने हाथ भाप जैसे सर्मायदारों की गर्दन की तरब हैं अगर हमारे खिलाफ जाने की कोशिश की तो हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा सेड नेकी राम के पास जो तुमारे दस्तखत किये हुए कोड़े कागजात हैं वो तुम्हें फांसी के फंदों तक ले जा सकते हैं येस इंस्पेक्टर दीपक स्पेकिंग मैं आपको आर्ट तस उफिया गोदामों का पता बताना चाहता हूं अगर आप वहां आज ही छापा मारें तो अनाज ही अनाज मिलेगा इंस्पेक्टर दीपक स्पेक्टर दीपक तुम्हारे भाई के दस्कत की ये कागजात हमें स्पेशल ब्रांचे बेजे हैं और इन कागजात से ये सबूत मिलता है कि जिन जिन गोदामों पे तुमने छापा मारा वो तुम्हारे भाई के थे ये नमुम्किन है सर और यही नहीं तुम्हें याद होगा जब मैंने स्मगलिंग के एक गेंग का पीछा करके पुनम नाम के एक लड़की को गिरफतार किया तो उसे किसी ने गोली का निशाना बना दिया और इन कागजात से ये भी सबूत मिलता है कि उसका काटिल तुम्हारा भाई है नहीं भारत की नाम वाविंट क्या कहते हो ये कभी नहीं को सकता मेरा भारत कभी कोई बुरा काम नहीं को सकता यही तो हैरानी है माँ पबाई सश्य काट काम हो गया अब वो शहर से बाहर नहीं जा सकता तुम यहीं पर जूटी दो आज की ताजा खबर बड़े बड़े शहरों में सिर्फ चार दिन का राशन बाकी रह गया सरकार देली से और पंजाब से गाड़ियों में अनाज भर-भर कर भूके शहरों को भेज रही सजनों आपका इदास नेकी राम आपको हमेशा नेक सला देता रहा है आज फिर सला देता है कि अगर दो चार रेल के पुल उड़ा दिये जाएं तो गाड़ी मंजिल तक पहुच ही नहीं सकती लेकिन नेकी राम जी पुल उड़ाने से फाइदा पाइदा अरे जनता आग लगा देगी सरकार का तकता पनड़ जाएगा तब सरकार को मालूम होगा यहूं का बेपार अपने हाथ में लेना कितना महंगा पड़ा अगर सरकार बेपारियों की पीट पर छुरा गोंप सकती थी तो बेपारी भी हाथ में चूड़िया पहन कर नहीं बैठे हुए वह सिफने की राम वह कौन-कौन सब फुल उड़ाना है मुझे यह बदला दिया जाए पहला बार बंबई जाने वाली गाड़ी पर हो यह काम मैं आज रात को ही कर देता और इसका इल्जाम भी भारत के सर होगा वह कैसे भारत की दस्खत किये हुए कोरे कालजात जिंदाबाद कुछ पुलिस तक पहुंच चुके है और कुछ मेरे पास है अब तक तो पकड़ावी जा चुका होगा भया की गाली शीतल आखर बात क्या है? जी कुछ घुटन है जिसके कारण दुबली होती जा रही हो नहीं तो अंगोठी निकालती हो, पहनती हो यह शाली के कारट पसंद नहीं है? मुझे आपसे कुछ कहना है रोका किसने? दिल और दिमाग में एक अजीब सी कश्मकश है कहो न यह यह शादी नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती? इसलिए कि मैं मैं आपसे मैं मुद्द से जानता हूं कि तुम किसी और से प्यार करती हो फिर भी अब मुझे से शादी करना चाहते है तुमने उससे शादी क्यों नहीं कि, जिससे तुम्हे प्यार था, प्यार है वो मेरी भूल थी भूल नहीं, पाप कहो हाँ, हाँ, पाप मैंने दौलत को प्यार से ज्यादा कीम्ती समझ कर, सपनों की ताज महल को काला कर दिया आप मुझे थपड मानने के बजाए ताली बजा रहे हैं तुमने अभी जो कुछ भी कहा, मैं बहुत पहले से जानता हूँ उशीतल, मेरा वो कहना के, मां कहती है, शादी की महुरत में बहुत महीने बाकी है सब जूट था ना तक था मैंने ये सब कुछ तुम्हें परकने के लिए कहा था और इस परक की कसोटी तसे हिटने एक इराम के घर भारत से हुई मुलकात थी तुमने कहा, मैं भूल चुकी हूँ उसने कहा, मुझे सब कुछ याद है वग ये लग आ रहा था कि तुमने मेरा हाथ छोड़कर उसकी आवास में आवास मिला दी मैंने उसी वक्त तुम्हें अलविदा कह दिया था शीतल, अगर मैं तुम्हें भारत से दूर लाया हूँ तो मैं तुम्हें भारत के पास वापस भी ले जाऊँगा मैं जानती हूँ अब ऐसा नहीं हो सकता होगा मैं अभी गया, अभी आरा अरे वाह जोनों तरफे आप बराबर लगी हुई शीतल ने आपको आवाज दी और आप आगए मोहन बाबु शीतल की आवाज सुनने वाला भारत मर चुका है शीतल की खसम अपनों की खाई जाती है वैरों की नहीं नहीं भारत शीतल अब भी आपसे प्यार करती है मोहन बाबु मैं दीवार पे सजने वाली तस्वीर नहीं जिसे जब मन में आया उतार दिया जब दिवार सुनी लगी तुसे फिर से लटका दिया अरे घुसा छोड़ो यार मैं तो अन जाने से तुम दोनों की कहानी में आ गया अब जान भूच के निकलना चाहते हैं आप दोज़ प्यार की कहानी एक ऐसा पिंजरा है जिसमें मन का पंची फड़ा तो सकता है अगर निकल नहीं सकता भारत ओहन हस्ते खेलते जिंदगी की हर मोर से निकल जाता है और घूम के पीछे कभी नहीं देखता आप की हासी रो रो के कहती है कि आपका मन दुखी है मैं? मैं क्यों रोने लगा? इसलिए कि आप ली शीटल से प्यार करते हैं शैंङ भारत तो प्यार करने वाले जब फिर्से रूम जायाए तो प्यार करने वाला कभी दुखी नहीं होता और भाशी अचे. आहरं भी गम है जमाने में महाबबत के सिवा realization पेजय मैं बोल रहा हूं भाईया, कहां से? भाईया, शीतल के घर से. शीतल के घर से? आइस्ता बोलो. फिजे, तुम अपनी यूनिफरम पहन के यहां फॉरंच ले आओ. आपके नाम वारंट. नेकी राम के पास आपके दस्तखत किय हुए कोरे कागल, बंबई के रास्ते में रेल के पुल. भाईया, कौन विश्वास करेगा आपकी बाता? तुम करोगे. इससे क्या फाइदा? भाईया, अगर अकेला निकला तो पकड़ा जाओंगा. मुझे एक साथी की जरूरत है. तुम्हारे साथ निकलकर अगर उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया, तो फिर जिन्दगी के बहुत से रास्ते साफ हो जाएंगे. अंदेरे में तीर चलाने वाली बात है, भाईया. लेकिन इसके सिवा कोई चारा नहीं, विजयाओ. आप नहीं जा सकते. आपको मेरे साथ पुली स्टेशन चलना है. मुझे एक रात की महलत है. मैं एक पल की महलत नहीं दे सकता. अगर तुमने महलत नहीं दी तो अनर्थ हो जाएगा. देश के दुश्मन अपनी चाल चल देंगे और भाईया को बेगुना साबित करना नामुम्किन हो जाएगा दीपक. इस महलत का फैसला मेरे ओफिसस कर सकते हैं. मैं नहीं. दीपक, मैं तुम्हें गैरंटी देता हूँ, कल सुबह तक भाईया तुमारे हवाले हो. मैं मजबूर हूँ. आगल मत भाईया. मेरा कर्टव ये इस देश का कानून है. मेरा कर्टव इस देश की रक्षा? आए भाईया. नहीं. देख दीपक, सवाल इस बात का नहीं कि कर्टव ये के रास्टे पर कौन आगे है और कौन पीछे? सवाल तेश की रक्षा है अगर आज तुमने भाईया को जाने नहीं दिया तो शायद जिन्दगी भर पश्तावा रहेगा मैंने कहाना मैं मजबूर हूँ विजय विपक विपक भाईया को मंजिल तक नहीं पहुचने लेगा अचला प्राजी आम किस मर्ज की दवा है भारत कहा है कश्मीर से कन्या कुमारी सतेश तुम जीव के पास ठैरो वके सर्थ अचला तुम जीव कर दो बाईया भाईया मैं कहता हूँ बहतरी इसी में है चुपचाप मेरे साथ चले चलोगा अधी वक्त मैं फिर कहता हूँ मुझे सिर्फ आज रात के लिए छोड़ दो मेरी जूटी आपको पकड़ना है छोड़ना नहीं चलिए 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 ए छोड़ तो नहीं आई न भाईया मैं कहता हूँ रुक जाओ चलिए चलिए तुम केसी भीतरी इनकी चीप लेकर अगले मील वाले पत्थर तक पहुंच जाओ मैं वहाँ पहुंच था हूँ जल्दी भारत तुम यही टेरो मैं टायर बदलने की खोशिश करती हूँ मैं वहाँ मैं दोनोर वा लुम करते पहुप लुम करते की भीतरा एड़ कि उनकी बत्वछ करते की रुम करते की बत्व यहेशत सम करते की घाँ अआप गुष। तुम तुम ठीक हो ना ठीक ही तो हूँ बोलियों की हावास सुनके मंटर क्या था इसे पहले की दीवा क्या हा जाए हमें यहां से चली जाना चाहिए पीछे क्यों? ताकि पीछा करने वारे को देख सकूं बहुत खून भैग्या है लाओ गुरुमाल बांदू हाँ बहुत दर्द है ना मैं जानती हूं गोली लगने के बाद बहुत दर्द होता है तुम तो ऐसे केरी जैसे तुम्हें गोली लगी हूं गोली तुम्हें लगी मुझे लगी एक ही बात है ना चलो जत को भूले ख्यालों में जूले चल जत को ले ख्यालों में जूले बहारों में जूले सिवानों को जूले आख तेरी में मान सवार तु दुल हलकन का मान से जो दुल हलकन का लूना बुल्गी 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 तेपक ने एक मुसाफर से मोटर साइकल चीन ली है, वो पहुंचता ही होगा भाया खून शीतल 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 तुम्हें बताया तक नहीं तुम्हें बहुत दूर जाना है बड़ा काम करना है तुम्हें मेरी सोगन करना है जिनको प्यार किया जाए उनका दिल नहीं दोड़ा करते जाओ भारत शीतल पहले भी तुम्हारी आमानत थी अब भी हम इसके साथ है इसको कुछ नहीं होगा जल्दी जाओ नहीं तो तुम मेरा मरा मुझ देखोगी जाओ वेया चलो यह लोग शीतल को हॉस्पिटल ले जाएंगा तुम चलो विजे अपनी भाई का ख्यार रखना क्रवरी क्रवरी भारत कहां है? कशमीर से कन्य खुमारी तक. तुछ बाबू, गाड़ी खुमारी चीए. लिख छीटल को हॉस्पिटल में चलते हैं. नहीं भायां, नहीं. हॉस्पितल जाने का वक्त निकल गया है. अब कहीं और जाने का वक्त अगया? किसी रखेल? हाँ, मुहान बाबू, अब तु कुछ ही सांस दोगी महमानू सुनिये, आप, आप तुलसी है ना, हाँ, आप मुझे नहीं जानती, जानती हूँ, आप, आप बाबू की नामन की सीता है मैं और सीता, नहीं तुलसी नहीं, सीता तो बनवास में भी साथ देती है मैंने तो दुप में उसका साथ जोड़ दिया था तुलसी, भारत फिर मसीबत में है, तुम उसका साथ मत छोड़ना ये लोन गुठी इसे पहन लो भी, ये आपके हाथ में अच्छी लगती है तुलसी, जानेवानों की बाद नहीं मोड़ा करते है इसे पहन लो, भगवान की है भी, मेरी ना सहे, तुम्हें तुम्हारे भारत की सौकत भारत आपका है तुम्हें मेरे भारत की सौकत अब तु पहन लो लाओ शितर, शितर भाया, आप रोने लगे हैं? नहीं, शितर अपने बहन को विदा करते हुए भाय नहीं रोएगा तो और कौन रोएगा? मोहन बाबू आपने मुझ पर बहुत से एहसान किये एक आखरी एहसान और करेंगे कौन तुम्हें? भारत खत्री में है उसका उसका साथ दीजे बादा जी बन शे सासवत, मेराम दी मेराम दी मेराम दी मेराम दी शीतल, क्यों क्यों गला? मैजे, मैजे हवाग के एक चौंका और आकारल विधा कहे गया विजय, सीतल भाईया, हालाच जब लेते हैं तो इनसान बुरी से बरी बात सोचता है सीतल को कुछ नहीं होगा अगर कुछ नहो नहोता ना तो इतना कुछ नहोता विजय खायर, तुने ये जीब कब रोकी क्यों रोकी बेहोशी के आलम में आप फूट फूट के रो रहे थे, बाद उसे खोन बहरा था, और दीपक तेज रफटार से पीछा कर रहा है, वो हम तक तो नहीं पहुच सकता है, लेकिन जीप किटार पर गोली चला की उसे बेकार कर सकता है, इसलिए अपने आपको यहां चुपा लिया चलो विजे, चलो, उसे थोड़ी दूर और जाने दीजे बहिया, पहले पासवले काओं के हस्पिटर जाएंगे, यह तो पुलिस के ऐस है, पहले गोली निकालो डॉक्टर, बिना पुलिस को इतला दिये मैं कुछ नहीं कर सकता है, फौजी अफसर होकर आप इस तरह गैर ग गोली गार देगा, अच्छा, यहां कोई आया था, यहां तो कई आये, कई गये, वो तो शायद आप वो हैं जिन्होंने गोली चलाई थी, मेरी बात का जवाब दो, दॉक्टर, गोली निकलवाने वाला अपने भाई को लेके निकल गया, पुझे, वो रही गोपाल की गारी है, यह तरी ही, पेट्रोल खतम हो गया, गोपाल बहुत आगे निकल जाएगा, उसे पकड़ना मुश्कल हो जाएगा, फिलाल तो दीपक से बचना मुश्किल है, हुआएगा, वालो ब्रदर, वीजे, पुझे, टीपक, तुम मोटर साइकल लेकर चलो, मैं इस से इनने पट लूँगा भाया मैं कहता हो, रुख जाओ टीपक मुझ में विश्वास करो, मैं वापस आकर अपने आपको पुलिस के हाले कर दूँगा जोड़े जाओ पुल भाभू कर रोकाई पुल पुल मुझे भाइया तो गए शाट आप आए साइगे शाट आप पुलिस ओफिजर हो तो तेरे जैसा मुझे तुम पर नाज है वैसे मैं भी कोई देश का दुश्मन है मुझे भईया तक पहुचना है देख मेरे भाई जीप में पेट्रोल खतम है और तेरी मोटर साइकल गोली खाके घाल बढ़ी चल कहीं से दूसरी सवारी का बंदबस करें और आगे चलें मैं और तुम्हारे साथ क्यों पुलिस और आर गवार में दो पुल उड़ जाएंगे रेलवे लंगड़ी हो जाएगी उसके बाद एक वार और और बंबई का रास्ता बंद घटिया आदमी घटिया बात करता है कोपाल दो चार पुल उड़ाने से सिर्फ दो चार हजार आदमी मरेंगे नेकी राम से कहो किसी भयानक ताकत से आटम बं लेकर फोड़ दे फिर चारो तरफ लाश हैं लाशे होंगी तुम और नेकी राम मिलके लाशों का व्योपार करना सबसे पहली लाश तुमारी होगी जिसके लिए बं नहीं तिरुफ एक छोटी सी गोली चाहिए सोच लो तुम्हारा दोस्त हूं भारत मेरा दोस्त नहीं भारत सबका दोस्त है हां तुम उसके दुश्मन हो और दुश्मन को जिन्दा नहीं चोड़ना चाहिए कारल साप पिड़ पेवार नहीं करता पर तुमारे तुछाती नहीं जाती दीरो की चुओ की नहीं को कार defend मैं तो पहले कर दो नजी तो गोली चल जाएगी अरु कारश तुमारा ये बॉम्म तुम सब को बढा़ा देगा के जेकिं तर भार अगर मर्द हो तो दो बराबर की टकका लड़ो बिना तलवार के आला अगर मर्द हो तो बराबर वाले के साथ टक कर लो हाँ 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 दूसरा है लगाना दूसरा लगाना दूसरा जी महराज अब मजा आएगा भरी बाद हिप हिप इस अगजय अडड़ खुूूुूूू। ऑपार प्रूद हमा भूबूूू। चोर दिजू हुई आप अपने वाखा मेवा असली खाल सा हो तो चार के साथ लड़ो आप दराओ आप अप आप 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 हाँ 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 तोली चड़ते आवारी आप हीर चीकर हाँ आप अपना आप अपना आप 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 अपराजी तुसी पंपरूद उठालो तो मैं पराज़ा आप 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 हाँ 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 मैं हाँ अच्छा तो होता अगर लेकी राम प्लान के मताबक इस भारत की गर्दन भारत सरकार के फंदों में गुड़ जाती लेकिन मुर्ली वाले की मुर्ली यही सुनाती है कि इन तीनों को फौरण गोली मार दी जाए मुझे मेरे जवालवर में गोली खत्म होगी तो मेरे रवल्वर रख इसमे की गोली है, मैं को चका चलाता वालाता रिसमे का बखली में गोल्वर अग्या जाए मैं का अध्या खाम वालाता वे पुटे रिए पुट थो फाउन बाभू लोटी फ़्टी जे़ ने चुरक लोटी वे लाकीு हाटा अ बूल आत्रा गोड़ी अपरादी, अपरादी, मेरी, मेरी मेरी पार्टी है आत्रा है कगड़े अपरादी बहुत बहुत खुआ खब दोमोड्ग को खुआ! बाया! आप्राओ! इचेड! आप्राओ! हाहा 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 हाह बेखोष हो किया अगर भारत के साथ यो बोश में आओ और अपनी आखों से देख लो तुम्हारा भारत बेखोष है अगर उसे यहां से बीचे भेंग दिया जाए तो उसकी लाइश तक नहीं मिलेगी अगर उसकी खेरियत चाहते हो तो अपने आपको मेरे जाए जाए लेकर दो डॉन अपनों पर भारूत लगा दो और हैंडल दवाकर ट्रेन के साथ इन चारों को भी उडा दो जल्दी करो जल्दी अब जल्दी से स्तार को मेल कनेक्शन साथ जोर दो जल्दी देख लिया नेकी राम प्लान का क्रश्मा भारत के टुक्ड़े टुक्ड़े हो गए ठूँ प्रेन हैने बली है थोड़ा से धुआ कर दो ताकि एंजिन ड्राइवर को कुछ दिखाई न दे भारत का इमानदार मजदूर इमानदार बिजनस में इमानदार फोजी और इमानदार पुलिस सब ख़ब हो जाएगा प्रेन के आते ही फेंडल दबा दो और पुरुणा दो जोगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग जो पोले तो निहाद, जत्सरी अगाद वह वजीरामा, अद्टनु जजशाम ने कुनून की किताब के साथ से, उमर क्यात की सजाजिती मेरे जाज जाज होंदा ना, वधीरामा, ऐस थल्वार ना, तेरे टुकले-टुकले करके चीलकवूंग खलाता, हर बसे, चाल, बरो तु तो मेरी पाटी दोए? सर्दार जी मुबारक हो झाल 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 इन रस्मों को, इन कस्मों को, इन रिष्टे नातों को मेना भूलूँगा, मेना भूलूँगा